तो है गाई तो आज के एक और एक्साइटिंग वीडियो में आपका विलकम है तो आज के सुरूड़ो में आप लोगों को मैं बताने में लोगाइस फ्री फार के न्यू उभेंड के बारे में जहां पे आप लोगों को गाईस AWM कीए इंड गुरोजा लेजन्डरी गाईस यहाँ पे एक बंडल मिलने वाला एंड निचे स्प्रीट फॉक्स मिलने वाला है घैस यहाँ पर हम लोगों को 30 डैमेंड एंड 4010 डैमेंड खर्चा होता है तो यह यह सब बंडल हम लोगों को एंड यह स्प्रीट फॉक्स तो आप लोग अन तक देखना वीडियो को मिसमत करना चलिए वीडियो स्टार्ट करते तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरा चोटा सा रिक्वेस्ट है क्योंकि हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने के साथ ही साथ बिलवाल ऐकन को प्रेस कर देना एंड वीडियो को लाइक कर देना तो यहां पर फर्स्ट में हम इवेंट की डेट की बात कर लेते हैं तो साथ तो हम लोग को बंडल मिल जागा गुरूजा भी मिल जागा एंड ले डब्ली मिल जागा एंड यहां पर एस्टेफ अप 10 डामेंड वाले को ओपें कर लेते हैं पहले यहां पर वाले को 30 डामेंड में ओपें की हैं तो मतलब लॉकर को खोले तो यहां पर 299 में मतलब 300 डामेंड का स्पीन होने वाला है तो यहां पर आप लोग के सामने स्पीन करके देखोंगा क्या क्या हम लोग को कितना डामेंड वेस्ट होता है तो मिलने वाला है तो आप यहां पर फर्स्ट में मार देते हैं 300 डाइमड का यहां पर मेरे को अगली वार मारते हैं कि क्या फस्ता है मेरे को तो यहां पर नूबड़ा वाला मेरे को ड्रेस मिल चुका मतलब यहां पर बंडल मिल चुका नूबड़ा वाला तो यहां पर मेरा 600 डाइमड वेस्ट हो चुका एंड गाइस सिकन स्पीन मारते हैं तो मेरे को गुरुजा मिलने वाले मतलब यहां 900 खर्चा होता है तो आप लोगों को तीनों बंडल मिल जागा मतलब एक दो गन मिल ज्यादा डाइमंड मत वेश्ट करना आप लोगों को यह पता होना चाहिए क्योंकि 900 डाइमंड बहुत ही ज्यादा पर जाता है मतलब आप लोग लाइट पास ले सकते है 600 डाइमंड में तो यहां पर पूरे कश्चडा मिल चुका है तो आप लोगों सामने वेल्यूट में जाएंगे और देखेंगे गईस क्या लेजेंडी है या या डवलू एम नहीं तो गास वेल्यूट के अंदर जाते हैं पहले बंडल को दिखाते गाए बंडल को आप लोग देख सकते है नूपड़ा वाला बंडल है आप लोगों को यह पता चल गयोगा है तो कले गाइस कल आप लोग में दिखा दो करें इसको मैं दिछा दूगा तो डोगों को रेट उफायर देखने को मिलता है गाइस आप लोगों को कि एप अप लोग को को अप लोग दिखातें एंड लगईंड गया जेडम नहीं है तो आप लोगों को कैसा लगों को में जरूर बताना।